नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel sk agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले पूसा तेजस एच आई सत्यासी उनसाठ गेहूँ की जो वैरायटी है उसके बारे में संपूर्ण जानकारी मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हूँ। शुरू से लेकर एंड तक इसमें आपको जानकारी शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो को आप पूरा देखिए, लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर करना किसान भाइयों, क्योंकि यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन नहीं जा रहे हैं सभी किसान भाइयों को, तो बहुत सारे किसान भाइयों के कमेंट आ रहे हैं कि पूसा तेजस के बारे में बताओ, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि समय रहते किसानों के पास सही जानकारी पहुंचे। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो किसान भाइयों, पूसा तेजस एच आई सत्यासी उनसाठ, इसके आपको फ़ोटो भी देखने को मिलेंगे और पिछले साल मैंने लगाई थी तो अपने खेत में खड़ी थी, उसकी वीडियो क्लिप भी मेरे पास है, वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो आप इसको देखकर पहचान सकते हो कि किस तरीके से खेत में खड़ी रहती है। इसके अलावा इसकी जानकारी के बारे में बात करते हैं तो सभी जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो शुरुआत में अगर हम बात करें इसकी खेती के बारे में, बुआई के बारे में, तो बुआई का जो तरीका है किसान भाइयों, अगर आप इसका तरीका मशीन से आपको अपनाना है, हाथों से इसकी बुआई नहीं करनी है। बहुत सारे किसान भाई जो है हाथों से खेत में छिड़क कर गेहूं की बुआई करते हैं, उस तरीके से आपको नहीं करनी है। मशीन के द्वारा, सीड ड्रिल के द्वारा आपको खेत के अंदर इसकी उराई करवानी है, क्योंकि साथ में इसके आपको फिर एन पी के बारह बत्तीस सोलह भी मिलाना है और गेहूं दोनों को आपस में मिला के मशीन से आपको उराई करनी है, जिससे कि ये गेहूं अच्छे से खेत में जाए, अच्छे से अंकुरित हो और शुरुआत से ही अच्छे दिखाई दे। तो इस इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं इस वैरायटी के बारे में। तो किसान भाइयों, यहाँ पर आपको फ़ोटो भी देखने को मिल रहे हैं और वीडियो भी आपको आगे देखने को मिल जाएगी। तो किसान भाइयों, ये जो वैरायटी है, इसके पौधे की अगर हम बात करें तो पौधे की हाइट ज़्यादा नहीं होती है, ढाई से तीन फीट का इसका पौधा होता है। तो पौधा छोटा होने की वजह से आपको एक फ़ायदा मिलेगा। और पौधा मैंने पिछले साल लगाई है और एक चीज़ मैंने नोटिस की है कि इसका पौधा थोड़ा कड़क में रहता है, तो हल्की फुल्की अगर हवा चलेगी भी और आपने पानी भी लगा रखा होगा तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये वैरायटी आपकी ज़मीन पर नहीं गिरेगी, खड़ी रहेगी खेत में। तो ये आपको एक प्लस पॉइंट मिल जाता है इस वैरायटी में कि ये जल्दी से ज़मीन पर गिरती नहीं है। इसके अलावा इसकी बात करें बिजाई के बारे में, तो बिजाई करते समय किसान भाइयों एक बात का आपको ध्यान रखना है। देखिए, आप जिस खेत के अंदर इसको लगा रहे हो सभी ज़मीन में आप इसको लगा सकते हो, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, रेतीली मिट्टी, सब में ही आप इसकी खेती कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इसमें क्या होता है किसान भाइयों की, अगर आप इस वैरायटी को लगा रहे हो और आपके खेत में आपको देखना पड़ेगा कि जिस खेत के अंदर आप लगा रहे हो, अगर वो खेत पानी भराव वाला है, मतलब समतल पानी चलने वाला खेत है, उसके अंदर आपने अगर गोबर की खाद भी डाल रखी है, उसकी जैविक खेती मतलब उसकी जो है जीवांश कार्बन की मात्रा बहुत अच्छी है खेत के अंदर, तो आप इस वैरायटी को 40 से 45 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से बुआई करें। और अगर आप ऐसे खेत का चयन कर रहे हो जिसके अंदर पानी भी ढलान पर बहता है, यानी कि पानी उसमें रुकता नहीं, जल्दी से निकल जाता है। खेत के अंदर गोबर की खाद वगैरह, हरी खाद वगैरह आपने बिल्कुल डाली लगाई नहीं है पिछले पाँच सात सालों से, तो उसमें आप जो है पचास से पचपन किलो प्रति एकड़ हिसाब से इस गेहूं को डालें, क्योंकि उस खेत के अंदर फिर फुटाव किसी हालत में नहीं आने वाला है और फुटाव नहीं आएगा तो खेत खाली रह जाएगा और खेत खाली रह जाएगा तो पैदावार फिर कमी निकलेगी, आप कुछ भी कर लेना। तो कुल मिला के हमारा खेत खाली नहीं रहना चाहिए, पूरी तरीके से खेत भरा हुआ रहना चाहिए, बालियों से बालियाँ टकरानी चाहिए। इस तरीके से हमको खेती करनी है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं इसकी बालियों के बारे में। तो इसकी बालियाँ जो है किसान भाइयों आकार में छोटी दिखाई देगी आपको, लेकिन चौकोर नुमा बालियाँ होती हैं। दाना चारों ओर से फिक्स रहता है। एक बाली में लगभग पचास से साठ दाने निकलते हैं। मैंने पिछले साल गिन के देखे थे और काफ़ी बड़े दाने होते हैं। जैसा दाना आपको शुरुआत में दिखाई देता है बड़ा बड़ा, वैसा ही सूखने के बाद भी बड़ा ही रहता है। चमकीले कलर में होता है, वज़नदार होता है। तो वज़न में भी ये वैरायटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बढ़िया वज़न निकलता है। जब आप इसको मंडी में ले जाओगे, तोलोगे, काफ़ी बढ़िया वज़न निकलने वाला है आपका। इसके अलावा किसान भाइयों, अगर इसमें खाद बीज की बात करें या पानी की बात करें तो बुआई के समय एनपीके डालना ही है, जैसे मैंने आपको शुरुआत में बता दिया। पानी अगर आपकी काली मिट्टी है तो तीन से चार पानी की ज़रूरत पड़ेगी और लाल मिट्टी है तो पाँच पानी की भी ज़रूरत पड़ेगी आपको, क्योंकि उसमें जो है एक आधा पानी ज़्यादा ही आपको देना पड़ेगा। दूसरी बात इसमें क्या होता है कि जब बालियाँ वगैरह दाना भराव का समय चल रहा होता है, पक रहा होता है, उस टाइम पर थोड़ी नमी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उस टाइम पर आपके पास अगर पानी की व्यवस्था है तो उस टाइम पर आप खेत में नमी बनाए रखें तो दाना भराव अच्छे से होता है। एक बात ये भी मैं साथ में शेयर कर देता हूँ आप सभी के साथ में। इसके अलावा किसान भाइयों बात करें इसके अवधि के बारे में तो लगभग सौ से ज़्यादा दिन ये पकने में लेती है, लगभग चार महीनों के आसपास इसमें टाइम लगेगा। खाद वगैरह की बात करें तो यूरिया वगैरह आपको डालना ही है। अगर आप रासायनिक खेती करते हो, जैविक खेती करते हो तो जीवामृत वगैरह आप घर पर तैयार कर सकते हो, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उनको आपको हर पानी के साथ में अपनी फसल को देना है। इसके अलावा किसान भाइयों बात करें इसकी पैदावार के बारे में तो देखिए सबसे मेन पॉइंट यही है कि सब वैरायटी के बारे में हमने जान लिया, अब पैदावार कितनी होगी। तो किसान भाइयों चाहे लाल मिट्टी हो चाहे काली मिट्टी हो, अगर मौसम ने साथ दे दिया और आपने सही तरीके से इसकी खेती कर ली, सही तरीके का मतलब है कि सही समय पर बोवनी कर ली, जो सितंबर का महीना शुरू होता है ना, लास्ट के दिनों से अक्टूबर के महीने तक, पच्चीस अक्टूबर तक, इन दिनों में अगर आपने इसकी बोवनी कर दी और आपने भरपूर बोवनी कर दी, जैसा मैंने आपको पहले बताया ना वीडियो में कि आपके खेत के अनुसार आपको बीज डालना है खेत में। अगर खेत के अंदर गोबर की खाद वगैरह की मात्रा ज़्यादा है तो कम रखें बीज दर, और अगर उनकी मात्रा ज़्यादा नहीं है तो बीज दर को आप बढ़ाएँ ताकि फुटाव न भी हो फिर भी खेत के अंदर बालियों का भराव रहे, ठीक है ना। उस प्रकार से अगर सही तरीके से आपने बोनी कर दी, आराम से पैंतीस क्विंटल प्रति एकड़ की एवरेज आप निकाल लोगे अपनी खेती में।
खेत ढलान वाला हो, लाल मिट्टी वाला कुछ भी हो, पानी ज़्यादा लगाने पड़ेंगे। इसके अलावा कोई दिक्कत आने वाली बात नहीं है। लाल मिट्टी में पिछले मैंने साल लगाए थे, बढ़िया पैदावार निकली, आराम से तैंतीस चौंतीस क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से पैदावार निकल गई मेरी। दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आई। बारिश हुई, बहुत सारे गेहूँ ज़मीन पर गिर गए, एक तिनका भी इनका गेहूँ का ज़मीन पर नहीं गिरा HI सत्तासी उनसाठ का। लास्ट के टाइम पर मैंने जो है फिर ट्रैक्टर की जो रिपर आती है उससे कटवाए थे, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं आई और काफ़ी सस्ता निपट गया था मैं। तो इस तरीके की ये वैरायटी है किसान भाइयों, आप इसको लगा सकते हो। सरकारी वैरायटी है पूसा तेजस HI सत्तासी उनसाठ और इससे एक वैरायटी पूसा अनमोल भी आती है। इससे पहले उसको निकाला गया था, उसके बाद पूसा तेजस को निकाला गया था और पूसा अनमोल भी काफ़ी बढ़िया वैरायटी है, उसको भी मैंने लगाया था। तो अगर पूसा तेजस अवेलेबल नहीं है तो पूसा अनमोल भी आप लगा सकते हो, काफ़ी बढ़िया है, दोनों का एवरेज सेम ही निकलेगा आपको, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में जो जानकारी शेयर की गई है वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।